Hello friends, welcome to DRAWING EDUTECH channel. आज हमारा टॉपिक है how to divide a line into four equal parts. मतलब एक लाइन को हम लोग कैसे फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले एक 12 सेंटीमीटर लाइन ड्रा कर रहा हूँ। तो आप लोग 12 सेंटीमीटर से ज़्यादा और 12 सेंटीमीटर से कम भी ड्रा कर सकते हैं। यह पॉइंट ए और पॉइंट बी। अभी जो ए बी लाइन है, इसी ए बी लाइन को बाइसेक्ट करना है। बाइसेक्ट करने के लिए जो बी पॉइंट है यहाँ पे compass को बैठाना है और ए बी जो लाइन है इसी ए बी लाइन का आधा से ज़्यादा मेजर करना है और एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे ड्रा करना है। compass का जो रेडियस है रेडियस को चेंज नहीं करना है। ए पॉइंट में compass को बैठाना है और एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे ड्रा करना है। तो यहाँ पे एक पॉइंट मिला और यहाँ पे एक पॉइंट। अभी दोनों पॉइंट को मिलाते हैं, एक लाइन ड्रा करते हैं। यह पॉइंट सी। अभी जो एसी लाइन है इसी एसी लाइन को बाइसेक्ट करना है। बाइसेक्ट करने के लिए जो ये पॉइंट है यहाँ पे compass को बैठाना है और एसी जो लाइन है इसी एसी लाइन का आधा से ज़्यादा मेजर करना है और एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे ड्रा करना है। compass का रेडियस को चेंज नहीं करना है और सी पॉइंट में compass को बैठाना है और एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे ड्रा करना है। अभी यहाँ पे एक पॉइंट और यहाँ पे एक पॉइंट मिला। अभी दोनों पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन ड्रा करते हैं। और यहाँ पॉइंट डी। अभी सी बी जो लाइन है इसी सी बी लाइन को बाइसेक्ट करना है। बाइसेक्ट करने के लिए जो बी पॉइंट है यहाँ पे compass को बैठाना है और सी बी जो लाइन है इसी सी बी लाइन का आधा से ज़्यादा मेजर करना है और एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे ड्रा करना है। compass का रेडियस को चेंज नहीं करना है और सी पॉइंट में compass को बैठाना है और एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे ड्रा करना है। और यहाँ पे एक पॉइंट और यहाँ पे एक पॉइंट मिला। अभी दोनों पॉइंट को मिलाते हुए एक लाइन ड्रा करते हैं। यह पॉइंट ई। तो एक लाइन को फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो गया। तो अभी स्केल की सहायता से मेजर करते हैं फोर इक्वल पार्ट्स हो रहा है कि नहीं। ये जो ए बी लाइन है ये 12 सेंटीमीटर, तो हम लोग इसी ए बी 12 सेंटीमीटर लाइन को फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड किया। तो डिवाइड बाई फोर तो इक्वल्स टू थ्री सेंटीमीटर। मतलब एक एक पार्ट का जो लेंथ है ये थ्री सेंटीमीटर। तो अभी स्केल से मेजर करते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये थ्री सेंटीमीटर, सिक्स सेंटीमीटर, नाइन सेंटीमीटर और ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो एक लाइन को फोर इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो चुका है। तो thank you friends, please subscribe my channel.